गाइस, अगर आप इंस्टाग्राम में हमेशा reels अपलोड करते हैं तो इस reels को बनाकर ज़रूर डालें। ये reels इस टाइम trending में है तो आप अधिकतर trending reels को ही डाला करें। इस reels को कैसे Edit करना है, आज के इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप इसकी एडिटिंग बताने वाली हूँ, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। और अगर आप हमारे चैनल को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, जिससे कि हमारी वीडियो अपलोड होने की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे और आप इस वीडियो को देख पाएँ। सो हे गाइस, मैं हूं सोनाली और आपका स्वागत है हमारे चैनल technology smart support में। Without further delay let's get started. इस वीडियो को हम capcut के template से बनाएंगे, तो इसके लिए आपके फ़ोन में capcut ऐप डाउनलोड होना चाहिए। अगर आपके पास capcut ऐप नहीं है तो सबसे पहले आप इस वाले वीडियो को देखकर capcut ऐप को डाउनलोड कर लें। जब भी आप capcut ऐप या capcut के template से वीडियो को बना रहे हैं तो आपको सबसे पहले वीपीएन को कनेक्ट कर लेना होगा। तो मैंने प्ले स्टोर से सिंगापुर वीपीएन दी वीपीएन मास्टर को डाउनलोड किया है। आप किसी भी वीपीएन का यूज़ कर सकते हैं। तो अब हम वीपीएन को कनेक्ट कर लेते हैं और अब हम इस ऐप को ओपन करेंगे। और यहाँ पर सेलेक्ट सर्वर पर क्लिक करेंगे और फिर नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर सिंगापुर का ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ से हम सिंगापुर को चूज़ कर लेंगे और फिर स्टार्ट पर क्लिक करेंगे। तो अब ये मेरा वीपीएन कनेक्ट हो गया है। अब हम गूगल को ओपन करेंगे और यहाँ पर M A U trend Thailand CapCut template search कर लेंगे और फिर इस वाले वेबसाइट को ओपन करेंगे। अब यूज़ template इन capcut को चूज़ कर लेंगे और फिर यूज़ template पर क्लिक करेंगे। फिर यहाँ पर हम अपने दो फोटो को चूज़ करेंगे। अब प्रीव्यू पर क्लिक करेंगे। तो अब हम एक्सपोर्ट कर लेते हैं। तो एक्सपोर्ट पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर एक्सपोर्ट विदाउट वाटरमार्क को चूज़ कर लेंगे और अब ये एक्सपोर्ट हो रहा है। अब ये हमारा वीडियो बन गया है और मेरे गैलरी में सेव हो गया है। तो अब हम इसमें म्यूज़िक को ऐड कर लेते हैं। तो हम इस reels को ओपन करेंगे और इस ऑडियो को ओपन कर लेंगे।
और फिर यूज़ ऑडियो पर क्लिक करेंगे। अब जो अभी हमने reels को बनाया है उसे यहाँ से चूज़ कर लेंगे। अब यहाँ पर ऐड पर क्लिक करेंगे और नेक्स्ट कर लेंगे। और अब यहाँ पर जो भी लिखना है उसे लिख के आप यहाँ से इस reels को शेयर कर लें। जब आप इस reels को शेयर करिएगा तो मुझे टैग करना ना भूलिएगा। मेरे अकाउंट का यूज़र नेम आपको स्क्रीन पर शो हो रहा है। अब हम दिखा देते हैं कि हमारा वीडियो कैसा बना है।